हेलो फ्रेंड्स मैं आज आपके लिए नई रैसिपी लेक्याई हुए एक इसे निमगी और नवक पारा दोनों ही कहते और एक खाने में बहुत ही अच्छी लगती बच्छों की तो बहुत ही फैवरेट होती इसे ऐसे ही खा सकते या चाय के साथ में खा सकते यह बहुत ही अच करेंगे डाडला गी का इस्तेमाल करने से यह बहुत ही खस्ता कुरकुरे क्रिस्पी बनते हैं एक बड़े बाल में मैदा अजवाई नमक बेकिंग पावडर और घी हम इसमें मिलाएंगे घी हमें उतना मिलाना जिससे हमारी मुठी बन जाए ज्यान रहे हमें मुठी बनते जितना ही घी मिलाना है इससे यह बहुत ही खस्ता कुरकुरे किस्पी बनेंगे इससे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और हम मुठी बान के देखेंगे अगर हमारी पुठी मद रही है तो हम उतना ही घी का उप्यो करेंगे बाकी घी हम रख लेंगे साइड में अब हम इसमें हल्का गुणगुना पानी एड करेंगे और इससे आठा गुंद लेंगे, हमें आठे को ज्यादा डिला या सॉफ्ट नहीं करना है इसे हमें टाइडी रखना है ज्यादा एक साथ पानी नले थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर ही आठा गुंदे अब यह हमारा लगबख आटा तैयार हो चका है अब हम इसे 15-20 मिनिट के लिए ढग कर रेस्ट के लिए छोड़ देंगे अब हम एक बड़ी सी लोई बनाएंगे और एक बड़ी सी उसकी रोटी बना लेंगे इसे रोटी की तरह पतला ही बिलना है जादा मोटा नहीं बिलना है और चाकू से इस तरह इसे कट मारे अब इसे दूसरी तरह घुमा कर इसे इस तरह चाकू से और कट मारे यह आयतकार यानि रेक्टेंगल शेप में होंगे इसे हम किसी पेपर या प्लास्टिक पे 10-15 मिट सुखने देंगे अब आप इसे गरम गी या तेल किसी में भी तल सकते हैं मैं इसे गरम गी में तल रही हूँ ये गी में तलने से और भी ज़्यादा स्वाधिस्ट लगती है इसे हमें पलट कर दोनों तरफ से सुना रहा होने तक अच्छे से तलना है क्रिस्पी होने तक इसे हमें ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है इसे हमें इसी तरह लाइट ब्राउन करके इसे हम गी से बहार निकाल लेंगे हमारी तयार निम्की को हम किसी प्लीट में निकाल लेंगे इसी तरह हम सारी निम्की को गी में फ्राइ कर लेंगे और इसे हम थंडा होने देंगे थंडा होने के बाद हम इसे किसी एटन कंटेनर में बर कर रखेंगे इससे आप ऐसे ही खाईए या चाय के साथ में खाईए बच्चों को टीफिन में डाले बच्चों के तो यह बहुत ही फैवरेट होती है तो अब हम जानते हैं हमारा आज का टीप आज का टीप यह है कि इसे बनाते समय इसे गरम पानिन में आटा गुंदे कि इससे ये बहुत थी खस्ता कुरकुरी और सॉफ्ट बनेगी उम्मिद करती हूँ आप सभी को मेरा ये वीडियो पसंद आया हो मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मेरे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना बुले कि उन्यवाद करते हूँ करते हूँ थी।